Hello friends, myself Vishesh Katiyar. जैसा कि हम लोगों ने अपने प्रीवियस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट physiology के questions के बारे में बात करी थी, तो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में यानी इस वीडियो में भी कुछ इंपॉर्टेंट physiology के questions के बारे में बात करेंगे। तो इस बार हमने टॉपिक लिया है रेस्पिरेटरी सिस्टम और एक्सक्रीटरी सिस्टम। तो पहले हम रेस्पिरेटरी सिस्टम के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स देखते हैं। वैसे तो रेस्पिरेटरी सिस्टम अपने आप में ही बहुत ही इंपॉर्टेंट सिस्टम है, क्योंकि इस सिस्टम से हमेशा ही कोई ना कोई लॉन्ग क्वेश्चन या शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, तो इसका पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रेस्पिरेटरी सिस्टम फंक्शन। ठीक है, तो दो नंबर में या पाँच नंबर में रेस्पिरेटरी सिस्टम के फंक्शंस पूछे जाते हैं। फिर दूसरा है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, यानी जो हमारा रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, nose, nasal passage, larynx, pharynx, trachea से लेकर लंग्स तक, तो वो पूरा जो है हमको आना चाहिए। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के बारे में पूछा जाता है। और फिर है हाइपोक्सिया, यानी कि डिस जो पार्शियल प्रेशर जब ऑक्सीजन का कम हो जाता है ब्लड में तो उसको हाइपोक्सिया कहते हैं। तो हाइपोक्सिया और एस्फिक्सिया ये दो क्लिनिकल डिसऑर्डर हैं जिनके बारे में जो है पूछा जाता है। हाइपोक्सिया और एस्फिक्सिया मेनली टू मार्क्स में पूछी जाती है, लेकिन कभी-कभी जो हाइपोक्सिया है या एस्फिक्सिया है, मेनली हाइपोक्सिया जो है वो फाइव मार्क्स में भी पूछी जा चुकी है। ठीक है, लेकिन वैसे मेनली टू मार्क्स में पूछे जाते हैं दोनों। फिर फोर्थ क्वेश्चन है एल्वियोलाई, यानी जो रेस्पिरेटरी यूनिट है जहाँ पर एक्सचेंज ऑफ गैसेज होता है एल्वियोलाई, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, दो नंबर में पूछा जा सकता है। फिर आपका आता है पीएफटी यानी पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट। ठीक है, इसके बारे में भी पूछा जाता है। और जो आपके लंग वॉल लंग वॉल्यूम्स हैं और कैपेसिटीज़ हैं, ठीक है, इसमें टाइडल वॉल्यूम और वाइटल कैपेसिटी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। लंग वॉल्यूम में टाइडल वॉल्यूम और कैपेसिटी में वाइटल कैपेसिटी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और इनके ऊपर अपने आप में ही क्वेश्चंस बनते हैं। और दो नंबर में टाइडल वॉल्यूम या वाइटल कैपेसिटी की डेफिनेशन पूछी जा सकती है। वैसे मेनली जो चार चार जो वॉल्यूम और कैपेसिटी हैं वो सब सारे ही इंपॉर्टेंट हैं। फिर आता है हमारा dead space. Dead space two marks में मेनली पूछा जाता है, लेकिन कभी कभार फाइव मार्क्स में भी पूछा जा सकता है, लेकिन मेनली इसको टू मार्क्स में पूछते हैं। और वेंटिलेशन, ये भी इंपॉर्टेंट है, वेंटिलेशन की डेफिनेशन और टाइप्स ऑफ वेंटिलेशन जो कि दो होते हैं, पल्मोनरी और एल्वियोलर वेंटिलेशन, उनके बारे में भी पूछा जाता है। फिर आपका आता है एक्सचेंज ऑफ गैसेस, जो रेस्पिरेटरी गैसेज हैं ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड, उनके एक्सचेंज के बारे में भी पूछा जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्रांसपोर्ट ऑफ रेस्पिरेटरी गैसेस, ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि रेस्पिरेटरी गैसेस का ट्रांसपोर्ट कैसे होता है। फिर आता है आपका मैकेनिज्म ऑफ रेस्पिरेशन, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, जो आपका मैकेनिज्म ऑफ रेस्पिरेशन है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये जो सी एस जे एम यू जो यूनिवर्सिटी है उसमें लगातार तीन साल से पूछा जा रहा है लगातार, ठीक है, लॉन्ग क्वेश्चन में, वही फिफ्टीन मार्क्स में। ठीक है, आपके जो ऊपर ये दो थे एक्सचेंज ऑफ रेस्पिरेटरी गैसेस और ट्रांसपोर्ट, ये भी लॉन्ग क्वेश्चन में पूछे जाते हैं या फिर शॉर्ट नोट में आते हैं। ठीक है, फिर आपका आता है आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसमें से दो नंबर या पाँच नंबर में पूछा जाता है। ठीक है, तो इसमें जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे वो आपके पहला तो मैकेनिज्म ऑफ रेस्पिरेशन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, दूसरा आपका डेड स्पेस और तीसरा लंग वॉल्यूम्स और कैपेसिटीज़ और हाइपोक्सिया और एस्फिक्सिया। ये जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, ठीक है। इनमें से भी ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नहीं तो इतने सारे टॉपिक जो हैं वो आपके इंपॉर्टेंट थे। फिर नेक्स्ट सिस्टम के बारे में हम बात करेंगे, वो है हमारा एक्सक्रीटरी सिस्टम, ठीक है, यानी यूरिनरी सिस्टम। तो यूरिनरी सिस्टम का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है यूरिन फॉर्मेशन, यानी कि फॉर्मेशन ऑफ यूरिन, यानी मूत्र निर्माण प्रक्रिया। तो क्वेश्चन आपका इसमें फिफ्टीन मार्क्स का आता है, यानी लॉन्ग क्वेश्चन आता है, या तो मॉडर्न में अकेले पूछता है या फिर आयुर्वेद से कोरिलेट करके पूछता है कि मूत्र निर्माण प्रक्रिया का उभय मतानुसार वर्णन कीजिए। उभय मतानुसार का यहाँ पर मतलब होता है कि मॉडर्न और आयुर्वेद के अनुसार दोनों के ही अनुसार यहाँ पर समझाना पड़ता है। तो यूरिन फॉर्मेशन जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और फिफ्टीन मार्क्स में पूछा जाता है। फिर दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक है फंक्शंस ऑफ किडनी, जो किडनी के फंक्शंस हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं। थर्ड नंबर पे आता है आपका मिक्चुरेशन, जो मिक्चुरेशन है यानी the process of passage of passage out of the urine, उसका जो है मैकेनिज्म और जो उसका जो कंट्रोल है मिक्चुरेशन का वो पूछा जाता है। और ये सब आपके लॉन्ग में क्वेश्चन बनते हैं, यूरिन फॉर्मेशन फिफ्टीन मार्क्स में और मिक्चुरेशन फाइव मार्क्स में ही बन सकता है, ठीक है। Functions of kidney five marks में और मैकेनिज्म ऑफ डिफिकेशन ये आपका पंद्रह में भी बनता है और पाँच में भी बनता है, मोस्टली ये फाइव मार्क्स में ही बनता है, यानी मैकेनिज्म ऑफ डिफिकेशन, ठीक है। फिर उसके बाद में आपका आता है जी F R. G F R जो है वो यूरिन फॉर्मेशन का ही एक पार्ट है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट। तो इस पर शॉर्ट नोट आता है फाइव मार्क्स का, या फिर इसका रेट वगैरह टू मार्क्स में पूछ लेते हैं, ठीक है। फिर आपका जो नेफ्रॉन है, स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट किडनी, उसके बारे में टू मार्क्स में पूछा जाता है और यूरिन का जो कंपोजिशन है उसके बारे में भी पूछा जा सकता है। फिर इसके बाद में आपका आता है रास, यानी रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन सिस्टम, ठीक है। ये आपका एंडोक्राइन सिस्टम से भी कोरिलेट रखता है और कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम से भी कोरिलेट रखता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हार्मोन का भी सिक्रेशन होता है और ये ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। तो ये जो सिस्टम है ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये तीन सिस्टम से कोरिलेशन रखता है, एक आपका एंडोक्राइन, कार्डियोवैस्कुलर और आपका एक यूरिनरी या एक्सक्रीटरी सिस्टम। उसके बाद में जैसा कि आप लोगों को पता होगा जो स्किन है वो भी एक एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, ठीक है, जो कि स्वेट को एक्सक्रीट करता है, मेनली स्वेट, सीबम और जो उसके सिक्रेशंस होते हैं उनको रिलीज़ करता है। तो स्किन के फंक्शंस जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जो स्किन के फंक्शंस हैं। तो यहाँ पर हमने ये सारी चीज़ें देखी इसमें। और एक्सक्रीटरी सिस्टम में जो आपका, ठीक है, तो इसके बाद में हम इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है आपका urine formation, function of kidney, ठीक है, मिक्चुरेशन भी इंपॉर्टेंट है और जीएफआर, ठीक है। तो इनके बारे में जो मेनली पूछा जाता है, वैसे इंपॉर्टेंट जो है वो आपका होल है, ठीक है। तो इसके बाद जो और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उनकी बात हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है।